सो हे गेमर्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो आज रात को इंडिया के सर्वर में आने वाला faded wheel, जिसके अंदर Skyler Character आने वाला है। तो गाइस ये आपको कितने डायमंड में निकलेगा आज निकाल के बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है राज और आप सभी का स्वागत करता हूँ हमेशा की तरह raj gaming यूट्यूब फैमिली में। तो दोस्तों कैसे हो? I think सब बढ़िया होंगे, आगे भी बढ़िया रहें। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए बनाता रहे। तो गाइस चलो पहली स्पिन देखते हैं नो स्पिन की। तो नो स्पिन में गाइस यहाँ बंडल ही निकला, वो भी बिना काम का। तो वापस वंस अगेन, तो यहाँ दो स्पिन नाइन नाइन की। तो गाइस मैं आप लोगों को बता दूं कि आपके कितने डायमंड जाएंगे वो तो आप समझ जाओगे पूरा अनबॉक्सिंग के बाद, फिर मैं आपको लास्ट में बता देता हूँ। तो 99 की देखते हैं, 99 में बाउंटी, वंस अगेन 99, तो 99 में गाइस यहाँ 199 का आ चुका है। इसका मतलब गाइस आपके 199 तो वो बॉक्स में ही जाने वाले हैं। अब बचा हमारा वापस 199 का स्पिन। तो यहाँ आपको कैरेक्टर मिल जाएगा, लेकिन बंडल गाइस आपके लक के ऊपर डिपेंड है। अगर सिर्फ आपको कैरेक्टर चाहिए तो यहाँ से आप पकड़ के चलो, आपके जाने वाले डायमंड कम से कम पकड़ के चलो तो भी 500 से 600 डायमंड जाएंगे। सिर्फ आपको कैरेक्टर चाहिए और बंडल भी साथ में चाहिए तो गाइस आपको 800 से 900 या 1000 तक आप पकड़ के चल सकते हो। 800 से लेके 1000 के बीच में आपकी ये दोनों ही जाने वाला है, जो हमारा Skyler Character आने वाला है उसके अंदर। तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, और यहाँ जो यहाँ ये भाई जो है ना बंडल वो भी क्रिएट पूरा दिखा देता हूँ आपको, ताकि आपको समझ में आ जाए। तो बंडल कहाँ गया, एक ही मिनट गाइस। और ये कौन से सर्वर का है आपके मन में ये डाउट रहता होगा, तो मैं बता दूं कि ये पाकिस्तान सर्वर का है। तो यहाँ से ये faded wheel और लक रॉयल सब आप देख सकते हो। तो ये बंदा लक रॉयल पे घुमा रहा है, तो चलो देख लेते गाइस इसमें क्या जाता है। तो 10 की स्पिन, वंस अगेन 10 की स्पिन, 20 हुए टोटल। वंस अगेन 10 की स्पिन, तो किसी का नंबर लीक नहीं हुआ, कोई बात नहीं। तो वापस वंस अगेन 3000 की 10 की स्पिन नहीं निकला, तीन तीस स्पिन हो चुकी, 40 स्पिन, 50, ओके गाइस 50 स्पिन पे लगा है इस भाई को। ये जो गोल्ड रॉयल वाला बंडल है वो यहाँ से देख सकते हो। तो बहुत ही ओपी अच्छी सी बात है। तो चलो गाइस यहाँ इसको बैक कर लेता है ये भाई, और अब हमें दिखाता है वो जो कैरेक्टर आया है, यानी कि जो न्यू कैरेक्टर आया है जिसका नाम है गाइस स्काइलर। तो देखने में भी ओपी और पाकिस्तान में बहुत ही ओपी ओपी जो बोलते हैं ना इवेंट चल रही है, आपको मैं यहाँ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मेरे हाथ में नहीं है। तो यहाँ ये बंडल देख सकते हो आप, जो हमें लुंगी वाला <laughs> इंडिया में भी मिला है, तो आपने नहीं निकाला है तो निकाल जरूर देना। तो गाइस ये देख लो पूरे का पूरा बंडल, और ये बंदा भी पुराना है जिसके पास भाई साहब ब्रेक डांस बंडल है। तो ओपी इन द चैट. तो ये न्यू कैरेक्टर कहाँ गया, तो ये रहा गाइस स्काइलर, जो हमारा न्यू कैरेक्टर आया है, इस भाई को मिल चुका है लगभग 1000 डायमंड वेस्ट करने के बाद। तो यहाँ से ये रहा गाइस, और इसका बंडल भी आप देख सकते हो, और ये मैक्स लेवल करके दिखाता है। तो चलो देख लेते हैं। तो लेवल 8 का कार्ड नहीं, लेवल 6 का यूज किया तो अच्छी बात है, चलो कोई बात नहीं। तो लेवल 6 का करके फ्रेगमेंट्स मैक्स करके देखते हैं। ओके तो कन्फर्म, तो भाई साहब बारह हज़ार का एक और खुल गया। तो हमारे पास तो लेवल एट का कार्ड है, कल जैसे आएगा हम आपके लिए वीडियो बना देंगे जिसमें ये निकाल के बताएंगे। तो गाइस बस यही आज की वीडियो में आपको बताना था कि लगभग आपके यहाँ जाने वाले हैं एक हज़ार डायमंड अगर बंडल के साथ चाहिए, विदाउट बंडल चाहिए तो पाँच सौ से छः सौ डायमंड में आपको मिल जाएगा। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए बनाते रहे। तो मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत और लव you all guys.